जय माता दी friends, welcome to my channel. Friends, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ नवरात्रि की बहुत ही सरल पूजा विधि। आप कम समय में पूरे विधि विधान के साथ नवरात्रि की पूजा कैसे कर सकते हैं, माता के लिए चौकी कैसे लगा सकते हैं, यही सब मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। नवरात्रि की पूजा सामग्री क्या है, इसका भी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। हमारे भारतवर्ष में नवरात्रि का पर्व चार बार आता है, जिनमें से चैत्र नवरात्रि और शारदीय नवरात्रि मुख्य रूप से प्रचलन में है। पौष और आषाढ़ माह के नवरात्रि गुप्त नवरात्रि माने जाते हैं और इनका विशेष प्रचलन भारतवर्ष में नहीं है। तो चलिए आइए देख लेते हैं पूजा विधि क्या है, आप किस तरह से बहुत ही सरल तरीके से नवरात्रि की पूजा कर सकते हैं। सबसे पहले जहाँ पर हम पूजा करेंगे उस जगह को अच्छे से साफ कर लेंगे और उस जगह पर माता रानी की स्थापना के लिए हम चौकी लगा लेंगे। पूजा के लिए चौकी आपको ऐसी जगह लगानी चाहिए जहाँ पर डिस्टरबेंस ज़्यादा ना हो, क्योंकि आपको नौ दिन की पूजा के लिए यह चौकी लगानी होती है। अब हम फूलों का और चावल का आसन दे करके माता रानी की फोटो को विराजित कर लेंगे। यदि आपके पास इस तरह की नौ देवी की फोटो है तो आप फोटो को विराजित कर लीजिए। यदि आपके पास मूर्ति है माता रानी की तो आप मूर्ति को भी इसी तरह से विराजित कर लीजिए। इसी तरह से चावल का आसन देकर हम भगवान गणेश की भी चौकी पर स्थापना कर लेंगे। कलश की स्थापना के लिए हम जल से भरा हुआ एक कलश लेंगे। ये कलश आप मिट्टी का, तांबे का या इस तरह से पीतल का भी ले सकते हैं। कलश को आपको गंगा जल और शुद्ध जल मिलाकर के कंठ तक भरना होता है। अब हम कलश के मुख पर मौली बांध देंगे। इसके बाद हमें कलश पर कुमकुम से या फिर रोली से एक स्वास्तिक का चिन्ह बनाना होता है, क्योंकि स्वास्तिक किसी भी पूजा में बहुत ही शुभ चिन्ह माना जाता है। कलश में हम सभी देवी देवताओं का आवाहन करते हैं और इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही सरल तरीके से कलश स्थापना दिखा रही हूँ। अब हम थोड़े से अक्षत का आसन दे करके कलश को इस पर विराजित कर लेंगे। जो लोग ज़्यादा पूजा में समय नहीं दे सकते हैं वो लोग इस तरह से कलश की स्थापना कर सकते हैं। अब हम कलश में थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे। आप सजी हल्दी भी डाल सकते हैं। एक बताशा डालेंगे। उसके बाद एक चावल से भरी हुई कटोरी हम कलश के मुख पर रख देंगे और अब हम कटोरी के ऊपर फूल रख देंगे और आपको अब यह कलश नौ दिन तक बिल्कुल भी हिलाना नहीं है। इस तरह से आप बहुत ही सरल तरीके से नवरात्रि की व्रत की पूजा में कलश स्थापना कर सकते हैं। अब हम चावल का आसन देकर दीपक को भी स्थापित कर लेंगे और दीपक को प्रज्वलित कर लेंगे। अब हम सबसे पहले भगवान गणेश की पूजा करेंगे। चंदन से तिलक करेंगे, अच्छा चढ़ाएंगे। भगवान गणेश को हम धूप खास अर्पित करेंगे, एक हल्दी की गांठ, एक सुपारी और गणेश जी को हम जनेऊ अर्पित कर देंगे। इसके बाद हम कुछ पुष्प अर्पित करेंगे। जो भी पुष्प आपको मिल जाए आप गणेश जी को अर्पित कर सकते हैं। दक्षिणा स्वरूप कुछ पैसे भी हम अर्पित करेंगे, साथ ही वस्त्र रूपी मौली भी अर्पित कर देंगे।
इसके बाद हम माता रानी का कुमकुम से तिलक कर देंगे और फोटो में नौ देवी दी हैं उनका भी हम तिलक कर देंगे। अब हम माता रानी को अच्छे चढ़ाएंगे और पुष्प चढ़ाएंगे। माता रानी को लाल रंग अति प्रिय होता है, तो आप गुलाब के, गुड़हल के, कमल के पुष्प माता रानी को चढ़ा सकते हैं। इसके बाद एक फूलों की माला हम माता रानी को अर्पित करेंगे। अब हम माता रानी की मुख शुद्धि के लिए एक पान का बीड़ा तैयार करेंगे, जिस पर हम दो लौंग, बतासे, इलायची और सुपारी रखेंगे। ये पान का बीड़ा आप पहले दिन भी अर्पित कर सकते हैं और आखिरी दिन भी अर्पित कर सकते हैं। आप चाहें तो डेली नौ दिन भी अर्पित कर सकते हैं। यदि आप नौ दिन ना अर्पित कर पाएँ तो पहले दिन और आखिरी दिन माता रानी को पान का बीड़ा अवश्य अर्पित करें। उसके बाद एक सुहाग पिटारी हम माता रानी को अर्पित करेंगे। ये सुहाग पिटारी आप पहले दिन भी अर्पित कर सकते हैं। यदि आप पहले दिन अर्पित ना कर पाएँ तो आप नवमी वाले दिन भी माता रानी को ये सुहाग पिटारी अर्पित कर सकते हैं। सुहाग पिटारी में आप सोलह या फिर अपनी श्रद्धा के अनुसार पाँच, सात, नौ या ग्यारह सुहाग की सामग्री भी माता रानी को अर्पित कर सकते हैं। उसके बाद भोग के लिए जो हमने फल लिए हैं, मेवा लिया है और मिठाई ली है, वो भी हम माता रानी के सामने भोग के लिए रख देंगे। नवरात्रि के पहले दिन जिस दिन हम माता रानी के लिए चौकी तैयार करते हैं उस दिन पूजा में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है। उसके बाद नौ दिन पूजा में इतना टाइम नहीं लगता है। अब हमने दीपक का और कलश का भी पूजन कर दिया है। अब हम कलश के मुख पर एक लौंग का जोड़ा रख देंगे। आप चाहें तो ये लौंग का जोड़ा और बतासा कलश के अंदर भी डाल सकते हैं। माता रानी के कलश स्थापना में एक लौंग का जोड़ा अवश्य डाला जाता है। अब हम सभी को इत्र लगा देंगे। नवरात्रि की पूजा की एक विशेष बात होती है कि इसमें हवन अवश्य किया जाता है। हवन करने के लिए हमें हवन कुंड चाहिए। ये हवन आप मिट्टी का या पीतल का या तांबे का ले सकते हैं। अब हम हवन कुंड में एक बतासा रखेंगे। बतासे के ऊपर कपूर रख करके उसमें अग्नि प्रज्वलित कर देंगे। अब हम नवरात्रि के प्रथम दिन प्रथम देवी का नाम लेकर के हवन सामग्री दो बार अर्पित करेंगे। उसके बाद दो लौंग अर्पित करेंगे और एक इलायची अर्पित करेंगे और एक बतासा अर्पित कर देंगे। जैसे पहला नवरात्रा है, पहली शैलपुत्री माता का, तो शैलपुत्री का मंत्र पढ़ करके हवन कर लें। यदि आपको कोई भी मंत्र नहीं आता है तो ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडा विच्चे स्वाहा, इस मंत्र के साथ आप सभी देवियों के नाम से आहुति दे सकते हैं। हवन करने के बाद हमें हवन की आरती माता रानी को देनी चाहिए और हवन का हमें शीतलीकरण करना चाहिए। उसके बाद हमें स्वयं आरती लेनी चाहिए। मैंने इस वीडियो में हवन करने की बहुत ही सरल और छोटी विधि आप लोगों के साथ शेयर की है, जिसे हर कोई बड़ी आसानी के साथ कर सकता है। इस तरह से आप हवन बिना उपले के और आम की क्षमताओं के कर सकते हैं। अब हम भगवान गणेश की आरती करेंगे और माता रानी की आरती करेंगे, साथ ही हम कलश की भी आरती कर देंगे। आप नवरात्रि का व्रत रखें या ना रखें, लेकिन आपको नौ दिन तक माता रानी की सेवा पूजा अवश्य करनी चाहिए। साथ ही हवन भी हमें अवश्य करना चाहिए।
जो लोग पूजा में ज़्यादा टाइम नहीं दे सकते हैं वो लोग इस तरह से नवरात्रि में पूजा कर सकते हैं। अब हम सभी के चरण स्पर्श करके उनसे आशीर्वाद लेंगे और हाथ जोड़कर पूजा में जो कमी रह गई हो या पूजा में हमसे कोई भूल चूक हो गई हो उसके लिए हम क्षमा प्रार्थना करेंगे। साथ ही हम माता रानी से प्रार्थना करेंगे नौ दिन तक हमारी पूजा निर्विघ्न संपन्न हो, हमारी पूजा में किसी तरह का कोई रुकावट या विघ्न ना आए। इसके बाद अगले नौ दिन तक माता रानी को आपको गंगा जल से छींटे लगा करके स्नान कराना है, ताज़े पुष्प चढ़ाने हैं, भोग लगाना है, फल चढ़ाने हैं और हवन करना है। और जो हमने कलश की स्थापना की है, नवमी वाले दिन आप इस कलश का जल किसी मंदिर में जाकर चढ़ा सकते हैं या फिर तुलसी के क्यारे में भी आप इस कलश के जल को चढ़ा सकते हैं। और जो सुहाग पिटारी हमने माता रानी को चढ़ाई है, इस सुहाग पिटारी को आप किसी मंदिर में भी दे सकते हैं या फिर किसी पंडित को भी दे सकते हैं। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स, मेरी यह नवरात्रि की सरल सी पूजा विधि आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और यदि आप मेरे चैनल Poonam ki aastha पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम से मिल सके। कमेंट्स बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखिएगा। धन्यवाद फ्रेंड्स, जय माता दी।